सो हेलो hip hop के दीवानों, कैसे हो भाइयों आप सब? आज शुरू करते हैं mc stan से। सो स्टैन का जस्ट अभी एक ट्रैक आया था, फिलहाल उन्होंने अपना नेक्स्ट ट्रैक अनाउंस कर दिया है जो कि होने वाला है नम। ये ट्रैक उन्होंने काफी पहले अपने एक शो पे परफॉर्म करा था। स्टैन ने कहा है, you all have been asking for it since two years, so this Friday be ready, the most hyped unreleased song is finally gonna drop. ये गाना उनके फैंस को काफी टाइम से चाहिए था। सो कल ट्रैक आ रहा है, प्रीमियर पे भी लग चुका है। बढ़ते हैं आगे तो जैसा आपको पता है, मुहफाड ने अभी रिसेंटली एक इवेंट में परफॉर्म करा था जहां लोग krsna का नाम भी चैंट कर रहे थे। फिलहाल उसी शो की ट्विटर पे एक क्लिप मिली मुझे जहां क्राउड में से कोई तो फोन पे गेम खेल रहा है जब मुहफाड परफॉर्म कर रहे हैं, एंड एक बंदे ने krsna का ट्रैक अनटाइटल्ड चला रखा है। अब पता नहीं भाई क्या प्रूफ करना चाहते हैं वो लोग। कुछ ऐसी ही एक क्लिप बादशाह के शो से भी आई थी। बादशाह परफॉर्म कर रहे हैं और पीछे एक बंदे ने हनी सिंह का ट्रैक प्ले कर रखा है। मतलब ये सब तो घर पे भी हो सकता है, शो पे जाने की क्या जरूरत है। नेक्स्ट अपडेट, आप सबको kangana और shubh की कंट्रोवर्सी के बारे में पता होगा। kangana पहले काफी सारी स्टोरी शेयर कर चुकी हैं shubh के अगेंस्ट। Then shubh ने अपनी लेटेस्ट एल्बम में kangana पे शॉट्स लिए थे, बट कल kangana ने एक स्टोरी शेयर करी जिसमें shubh का ट्रैक प्ले करा था। पता नहीं शायद गलती से हो गया हो। बढ़ते हैं आगे तो हसल थ्री के कंटेस्टेंट रह चुके बॉब भी हनी सिंह से मिले, उन्होंने एक पिक्चर भी शेयर करी है एंड शायद उनका कोलैब आने वाला है because Bobby ने कुछ ऐसा लिखा है, keep the hype real, it's time to West Delhi again. दोनों वेस्ट दिल्ली से ही है। और अब हनी सिंह की बात हो ही रही है तो उन्होंने अपना नेक्स्ट प्रोजेक्ट अनाउंस कर दिया है। एक ईपी आ रही है, ग्लोरी ईपी। हनी सिंह का कहना है विगड़िया हीरा उनकी एल्बम हनी 3.0 का लास्ट ट्रैक है, जिसके बाद समर्स में वो अपनी पहली R N B EP drop करने वाले हैं जिसमें music भी उन्हीं का होने वाला है on public demand. So let's see कैसी रहती है। खैर इसके अलावा bantai records के आर्टिस्ट हेलाक ने एक रील शेयर करी है एंड कहा है ये किधर तो सुना सुना लग रहा है, आप लोग भी सुन लो समझ जाओगे।
Mwen si madanm ou anlè mwen, yo a trè an tèt mwen donk an ka.
सो स्टैन के लेटेस्ट ट्रैक एंड इसका music सेम सा है, सो स्टैन को ही कॉपी कहना चाह रहे हैं वो शायद। बाय the way जिसको नहीं पता, सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहां आप hip hop से रिलेटेड कुछ भी news सबमिट कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.